एक ज़बरदस्त रैली के बाद मिड कैप और स्मॉल कैप इंडाइसेस 28 फेब को अराउंड 2% से गिरे। ये हुआ जब AMFI ने mutual funds को एक पॉलिसी को फ्रेम करने के लिए कहा। ये पॉलिसी इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करेगा स्मॉल कैप और मिड कैप से जुड़े रिस्क के अगेंस्ट। दरअसल SEBI स्मॉल कैप और मिड कैप सेगमेंट्स में फ्रॉथी मार्केट को लेकर कंसर्न है। अब कॉफ़ी के कॉन्टेक्स्ट में फ्रॉथ is great, लेकिन मार्केट्स के कॉन्टेक्स्ट में सिंपल शब्दों में एक ऐसा सिचुएशन जहाँ लोग कोई भी फाइनेंशियल एनालिसिस किए बगैर इन्वेस्ट करते हैं, वो भी ओवर कॉन्फिडेंटली प्राइस के बेसिस पे, which can lead to over valuations and potentially a crash. Too much froth. अब इसके चलते कुछ mutual funds ने लमसम पेमेंट्स, यहाँ तक कि SIP भी लिमिट कर दिया है। क्यों? ताकि इन स्कीम्स में इनफ्लोज कम हो। इस न्यूज़ ने मार्केट को तो हिला दिया, लेकिन ब्रॉडर पिक्चर देखते हैं। अब इससे इन्वेस्टर्स को लर्निंग भी हुई कि बुलिश सेंटिमेंट्स के बेसिस पे कोई भी सेक्टर पे ओवर इंडेक्स नहीं करना चाहिए। Share this video to raise more awareness.